दोस्तों कुछ मिनट पहले ही अपडेट आई है और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मिंट पे जाके गूगल पे सर्च कर सकते हैं, बड़ा बड़ा ट्विटर पे देखिएगा ये ट्रेंड चल रहा है, पोल चल रहा है। और अगर आप देखेंगे जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं, जैसे जैसे हम देखिएगा लास्ट फेज ऑफ अगस्त में पहुंच रहे हैं, वैसे वैसे केवल सितंबर में STOCK MARKET का वन वे रन, सब चाहते हैं कि stock market one way run करे, लेकिन वन वे रन तब तब आता है जब आपको कोई सरप्राइज दिया जाए। जो चीज़ एक्सपेक्टेड है उतनी होगी तो वो तो पहले ही एडजस्ट कर लेगा मार्केट, उतना हजम मार्केट पहले ही कर लेता है। लेकिन कुछ ऐसा हो जो सरप्राइज कर दे, वो चीज़ देखिएगा रन को कंटिन्यू रखती है। तो यही चीज़ मैं बताने आया हूँ आपको कि हो सकता है चार साल का सबसे बड़ा Rate Cut आप देख लो, और रात चार साल का सबसे बड़ा Rate Cut अगर आप देखोगे तो पच्चीस हज़ार के ऊपर निफ्टी को देखोगे। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे तो US Fed Reserve must go, यहाँ पे क्लियरिटी के साथ पोल आ रहे हैं, तीस से चालीस परसेंट के पोल ये आने लगे हैं कि बिग Rate Cut के लिए भी FED प्लान कर सकता है। बिग Rate Cut, अभी Rate Cut ही नहीं हुआ है ना, बहुत श्योरिटी है ना, क्लियरिटी है कि एकदम होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है। लेकिन यहाँ पे अब ये अपडेट आ रहे हैं कि 50 बेसिस पॉइंट का इंटरेस्ट Rate Cut हो सकता है, जबकि पॉइंट टू फाइव एक्सपेक्टेशन है कि हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। मतलब इतना हो जाए, इवन पॉइंट फिफ्टीन की भी एक्सपेक्टेशन है, पॉइंट फिफ्टीन, पॉइंट ट्वेंटी फाइव की एक्सपेक्टेशन है कि हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन अगर ये चीज़ सरप्राइज हो जाती है, फिफ्टी बेसिस की कट अगर सितंबर में हो जाती है रिस्क रिसेशन को रोकने के लिए, एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये चर्चाएं भी हो रही हैं, तो आप समझ सकते हो कि STOCK MARKET फिर आपको पच्चीस हज़ार के पार ही देखने को मिलेगा सितंबर में। तो Wall Street say that the US Fed Reserve must go with the, देखिएगा सरप्राइज्ड। मैंने आपके क्या कहा कि तभी STOCK MARKET बहुत तेजी से देखिएगा गैप अप देता है या फिर बहुत बड़ा एक कहते नहीं है एक सिनारियो क्रिएट करता है, जब चीज़ें क्या होती हैं अचानक से होती हैं, नॉन एक्सपेक्टेड होती हैं, बड़े मूव आते हैं। तो ये सरप्राइज्ड अगर देखिएगा कुछ होता है इकोनॉमिक रिसेशन को ध्यान में रखते हुए और 2.9% के इन्फ्लेशन को ध्यान में रखते हुए, डॉलर में इतनी गिरावट आ रही है उसको ध्यान में रखते हुए, ऐसा कुछ होता है, चूंकि इसका इम्पैक्ट आया है अभी जस्ट अभी इसका इम्पैक्ट भी देखने को मिला है, यानी कि ये कहीं ना कहीं से बात चल रही है।
ये कहीं ना कहीं से कि जो भी डिसीजन लिया जाए सोच समझ के हो सकता है बड़ा डिसीजन लिया जाए, क्योंकि आप दो Rate Cut नहीं कर पा रहे हो तो आप पहला Rate Cut ही बड़ा कर दो, तो जिससे रिसेशन का खतरा जो है वो एकदम दूर हो जाएगा और STOCK MARKET उससे खुश हो जाएगा। पहले तो ये माना जा रहा था 0.25% तक देखिएगा आपका यहाँ पे Rate Cut होगा, लेकिन अब ये चीज़ें धीरे धीरे बढ़ रही हैं। और अगर आप देखेंगे Jerome Powell led rate setting panel ended its fifth policy setting meeting July 31, और अगर आप देखेंगे voted to keep the policy rate 23 year high, 23 साल का जो हाईएस्ट लेवल है उसमें रिलैक्सेशन देखने को मिल सकता है। और बोरिंग रेट को लगातार देखिएगा 12 महीने उन्होंने लगातार वैसे ही बना रखा है, मतलब जो था एज इट इज़। और इन्फ्लेशन का लेटेस्ट डेटा जो आया है वो 3% के नीचे आ चुका है, 2.9% आ चुका है, जो कि एक बहुत बड़ी सक्सेस है। इन्फ्लेशन कंटिन्यू फॉल हो रहा है और FED को ये भी ध्यान रखना है कि रिसेशन भी ना आ जाए, पता चला आप तब तक कूल नहीं हो रहे हो जब तक रिसेशन नहीं आ गया। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए फर्स्ट Rate Cut 4 ईयर में आपको जो देखने को मिल सकता है वो सबसे बड़ा देखने को मिल सकता है, क्योंकि 2-3 बड़े मेजर चैलेंजेस हैं। एक रिसेशन ना आ जाए, डेटा खराब आने लगा तब तो कोई फ़ायदा ही नहीं होगा Rate Cut का, और फिर ऐसा बूस्टर दिया जाए कि उससे तुरंत डिमांड हेल्दी बनी रहे। तो आप देख सकते हो कि डॉलर का कम होना भी FED के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंजेस है, इसीलिए माना जा रहा है कि FED बड़े Rate Cut के लिए जा सकता है। और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि इसीलिए ये एक्सपेक्टेशन शुरू हो गई है। जॉबलेस क्लेम का बेटा डेटा, डेटा जिस तरीके से कम हो रहा है और चीज़ें हो रही हैं, तो 50%, 50 बेसिस की देखिएगा यहाँ पे ट्रेडर एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं और कहीं ना कहीं इसका अपडेट भी आपको देखने को मिल रहा है। डॉलर भी गिरा हुआ है और बॉन्ड मार्केट भी जिस कारण से देखिएगा इस एक्सपेक्टेशन के कारण ही गिर गया है। तो इसलिए फर्दर वीक्स के लिए अच्छी अपडेट है, फोकस करिएगा। FED कोई मिनट्स में ऐसी अनाउंसमेंट करता है, FED मिनट्स में, तो बड़ा इंपैक्ट आएगा। राम राम।